समुद्र मंथन के बाद जब देवताओं ने अमृत पान किया, देवासुर संग्राम प्रारंभ हुआ, राक्षस और देवताओं में भयंकर युद्ध हुआ। लेकिन जो राक्षस थे समुद्र मंथन में वैसे ही थक गए थे और जब अमृत पीने नहीं मिला तो आत्मविश्वास की भी कमी थी, इसलिए राक्षस जो योनि है वो समाप्त होने लगी। तब ब्रह्मा जी ने विचार किया कि चौरासी लाख योनि में से यदि एक योनि कम हो गई तो प्रकृति का संतुलन बिगड़ जाएगा, इसलिए ब्रह्मा जी ने प्रकट होकर के देवासुर संग्राम को वहीं पर रोक दिया। बहुत से राक्षस मारे जा चुके थे, केवल कुछ राक्षस शेष थे और उस समय राक्षसों के राजा जो बलि थे वो भी मृत्यु को प्राप्त हो गए थे। तब अन्य राक्षसों ने राजा बलि को उठाया, उठा करके गुरु शुक्राचार्य जी महाराज की शरण में ला करके डाल दिया। तब गुरु शुक्राचार्य जी ने संजीवनी विद्या से राजा बलि को जीवित किया। भारत के ऋषि मुनियों के पास ऐसी ऐसी विद्याएं थी कि मरे हुए को जीवित कर दिया जाता था। आज विज्ञान भी इस तलाश में है कि हम भी कुछ ऐसी दवा बना लें कि मरे हुए को जीवित कर दिया जाए, लेकिन विज्ञान में इतनी ताकत नहीं है। एक सामान्य सी प्राकृतिक आपदा, ये जो कोविड नाइनटीन, इससे तो हम लड़ नहीं पा रहे, इसकी तो आज तक कोई परमानेंट दवा नहीं बना, बना पाए, दो दो ढाई साल होने को है। फिर मरने के बाद जीवित करना कैसे संभव है? आज के विज्ञान में इतनी शक्ति नहीं है, लेकिन भारत के ऋषि मुनियों के पास, भारत के संत महात्माओं के पास ऐसी विद्याएं थीं कि मरे हुए को जीवित कर दिया जाता था। और राजा बलि को शुक्राचार्य जी ने संजीवनी नाम की विद्या से जीवित कर दिया। बलि जीवित हुए। तब गुरु शुक्राचार्य जी ने राजा बलि से विश्वजित नाम का एक यज्ञ कराया, जिस यज्ञ के करने पर सर्वजित नाम का एक रथ निकला, जिस रथ के घोड़े हरे रंग के थे। और उसी यज्ञ से दो दिव्य तरकस निकले। तरकस मतलब जिनमें बाण रखी जाती है। और वे तरकस इतने दिव्य थे कि उन तरकसों से चाहे जितने बाण क्यों ना निकाले जाएं, बाण समाप्त नहीं होते थे। विलोचन पुत्र बलि को बलि के दादाजी मतलब श्री प्रहलाद जी महाराज ने एक ऐसी माला दी थी आशीर्वाद स्वरूप, जो माला कभी कुम्हलाती मुरझाती नहीं थी।
उस माला को राजा बलि ने धारण किया। गुरुदेव के चरणों में साष्टांग दंडवत प्रणाम करके संसार के समस्त ब्राह्मणों की प्रदक्षिणा की और परिक्रमा करने के बाद राजा बलि ने इंद्रपुरी में चढ़ाई कर दी, दावा बोल दिया, आक्रमण कर दिया। एक बार फिर सारे देवता यत्र तत्र मारे मारे फिरने लगे। स्वर्ग में राक्षसों ने अपना आधिपत्य स्थापित कर लिया। इस समय राजा बलि ने भी धर्म को धारण किया है, नीति के छत्र को धारण कर लिया। विजय प्राप्त हुई राजा बलि को। शुक्राचार्य जी महाराज ने राजा बलि से कहा कि हे राजन बलि, यदि आप अपनी संपत्ति को स्थायी स्थिर करना चाहते हैं तो आप सौ अश्वमेध यज्ञ कीजिए। तम विश्वजैनम शिष्यम भृगवा शिष्य वत्सलाः शतेन हयमेधाना अनुव्रतम मया जयन। राजन, सौ अश्वमेध यज्ञ करो, आपकी संपत्ति स्थिर और स्थायी हो जाएगी और स्वर्ग लोक हमेशा के लिए आपका हो जाएगा, पर सौ अश्वमेध यज्ञ करो। राजा बलि ने अपने गुरुदेव शुक्राचार्य जी की बात मानी और बात मान करके राजा बलि ने मां नर्मदा के उत्तर तट में भृगुकच्छ नाम के पावन स्थान पर अश्वमेध यज्ञ करने प्रारंभ कर दिए। बलि के निन्यानवे यज्ञ पूर्ण हो गए, मात्र एक यज्ञ शेष है। उस समय देवताओं की माता अदिति घबरा गई कि यदि बलि का सौमा यज्ञ भी पूर्ण हुआ तो हमारे पुत्रों से राज्यपाट पूरी तरह से छीन लिया जाएगा। इसलिए देव माता अदिति कश्यप ऋषि से निवेदन करती हैं कि हे भगवन, अपने पतिदेव से कोई ऐसा मार्ग, ऐसा व्रत, ऐसी साधना बता दीजिए जिससे हमारे पुत्रों को स्वर्ग वापस मिल जाए। कश्यप ऋषि ने कहा कि हे देवी, इस समय तो मुझे ऐसा कुछ समझ में नहीं आ रहा, क्योंकि बलि ने भी धर्म को धारण कर लिया है और बलि को यदि कोई मार सकता है तो वो कह केवल और केवल उसका पाप है। और इस समय बलि धर्मवान बने हैं, नीतिवान बने हैं, छत्र नीति का पहन धारण किया है।
जब बार बार मैया अदिति ने निवेदन किया तो कश्यप ऋषि ने पयोव्रत नाम का एक व्रत बताया है। भागवत जी में पयोव्रत का वर्णन मिलता है। फाल्गुन श्यामले पक्षे द्वादशाहं पयोव्रत अर्चयेद रविंदाक्षं भक्तया परमयान्विता। पयोव्रत, ये जो पयोव्रत है ये उन लोगों के लिए है जिनके मन की कामनाएं, मनोकामनाएं पूरी नहीं हो रही हैं। इस व्रत को करने से मनोकामना पूर्ण होती है। जिनके पास संतान नहीं है उन्हें संतान की प्राप्ति होती है। जिनके पास संपत्ति नहीं है उन्हें संपत्ति, लक्ष्मी की कृपा होती है। और इस व्रत का नाम है पयोव्रत। ये कैसे किया जाता है? फाल्गुन मास, फाल्गुन महीने के शुक्ल पक्ष की, शुक्ल पक्ष मतलब उजियारी रात में, फाल्गुन मास के शुक्ल पक्ष की प्रतिपदा, प्रतिपदा मतलब परमा से, पहली तिथि से द्वादशी तक, बारस तक यह व्रत किया जाता है। इस व्रत में किसका पूजन होता है? अरविंदाक्षम, जिन भगवान के नेत्र कमल के समान कोमल है, अर्थात भगवान श्री हरि नारायण का पूजन किया जाता है। बारह दिन तक भगवान श्री हरि को सफेद फूल चढ़ाए जाते हैं। बारह दिन तक दूध चावल से जो खीर पकाई जाती है उस खीर से भगवान को भोग लगाया जाता है। और बारह दिन तक वही खीर खा करके रहना पड़ता है या दूध पी करके रहना पड़ता है। बारह दिन तक पृथ्वी पर शयन, कुसा की आसन पर या कंबल पर, बारह दिन तक हवन करना होता है। और इस व्रत को करने से पहले एक नियम है, जो नियम सुनने में बड़ा अटपटा लगता है लेकिन नियम है। इस व्रत को करने से पहले जिस मिट्टी को सुअर अपने पैरों से निकाले या जिस मिट्टी के ऊपर सुअर के पैर पड़ गए हों, उस मिट्टी से स्नान करने चाहिए और फिर इस व्रत को प्रारंभ किया जाता है। बारह दिन का ये व्रत, पयोव्रत, कश्यप ऋषि ने अपनी पत्नी अदिति को बताया और देव माता अदिति ने बारह दिन का जब यह व्रत बड़ी सरलता, सहजता, श्रद्धा और विश्वास के साथ पूर्ण किया तो इस व्रत के करने पर देव माता अदिति के यहाँ बटुक ब्रह्मचारी वामन के रूप में श्री हरि नारायण ने अवतार धारण किया।
बोलिए वामन भगवान की। वामन बनकर के प्रभु पधारे। सर्वप्रथम सविता मतलब सूर्य ने भगवान को गायत्री मंत्र का उपदेश दिया। देवगुरु बृहस्पति ने भगवान का यज्ञोपवीत संस्कार, जनेऊ संस्कार किया। बन के राजा चंद्रमा ने दंड दिया, पृथ्वी माँ ने कृष्ण मृगछाला दी, सरस्वती मैया ने रुद्राक्ष की माला दी, ब्रह्मा जी ने कमंडल दिया, कुबेर ने भिक्षा पात्र दिया, सप्त ऋषियों ने कुसा दी और जगत जननी जगदम्बा भगवती भवानी सती ने भगवान को अपने हाथों से भिक्षा दी। भिक्षाम भगवती साक्षाद दुमादादम्बिका सती। भगवान को भिक्षा प्राप्त हुई। और हमारे बीच में भी वामन भगवान की बड़ी सुंदर झांकी यहाँ पर आ चुकी है, आप दूर से ही दर्शन करें। तो वामन भगवान को सभी देवी देवताओं ने उपहार दिए, भेंट दी।